हलो गाईज आज इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला है MIUI 12K Mi Fan Edition 20.6.18 Lite रोम के बारे में जो की Android 10 port रोम है Redmi Note 5 Pro के लिए ते एक न्यूव पोर्ट रोम है और इसमें हमें क्या कुछ देखने को मिलता हूं सारी चीज़ों बारे में आपर बात करूंगा फीचर्स कौंट कौंट से न्यूव देखने को मिलता है जो पुराने बग्स तर फिक्स हुए है इसमें कि नहीं हुए हो सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगों साथ साथ हमारा PUBG के बारे में भी बात करेंगे तो पुरी वीडियो ज़रूर देखना और अगर आप नए आई हैं तो चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लें और साथ सब बैल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन वेल को All पे कर लें ताकि जब भी मागली वीडियो अप्लोड कर रोग आप सब को नोटिफिकेशन मिल जा और साथ साथ हमारे टेलिग्राम पर जोइन हो लें उसकी लिंक भी आपको डिस्कृप्टन मिल जाएगी सारी अपडेट्स आपको वहां पर मिल जाए करेंगे तो चलिए हम यहां पर बीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले चलते हैं हम यहां पर इसके अवाउट फोन में ओल स्पेक्स के अंदर यहां पर एंडोइट 10 हमें देखने को मिल जाता है एक स्टेंड को मिल जाता है और तो स्मूध रॉम का आपको अची मिल जाती है बाकी वॉल्यूम पैनल हमारा यहां पर कुछ इस तरी के देखने को मिलता है पावर मेन्यू में आपको recovery and fast boot का भी option देखने को हमें यहाँ पर मिल जाता है और बात करते हैं recent की तो recent हमारा हमारा काफी smooth है जैसे कि आप देख सकते recent में भी कोई दिक्कत आपको देखने को यहाँ नहीं मिलती है तो recent में हमारा काफी smooth है floating window भी हमें देखने को मिल जाती है जो कि आप अच्छी तरी किसे use कर पाएंगे बात करते हैं calling की तो calling जो है यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरी किसे हो रही जियो वल्टी वीड़ा वेड्य को यह हो रही ताब यहां पे अच्छी तरी किसे calling कर पाएंगे गैलरी के अंदर आपको sky का देखने को मिल जाता, sky filter, dynamic and static जो कि हमें देखने को मिलता है and camera की बात करते हैं, camera यहाँ पर new वाला देखने को मिलने वाला है लेकिन यहाँ पर आप आप देखोगे तो picture quality जो front है, आपकी 5 megapixel ही रहेगी जो पुराने वक्स थे बागी portrait mode आपका front back काम नहीं करता है, और normally more के अंदर आपको यह options मिल जाते है video quality के अगर हम बात करते है, video quality 1080 60fps and 4K 30fps तक देखने को मिल जाएगी यहाँ पर और बात करते हैं settings की, तो settings के अंदर हम चलते हैं, तो यहाँ पर हमारा customize को option देखने को मिल जाता है जिसके अंदर आपको features, जो कि features layout मिल जाता है and camera mode मिल जाता है, colors देखने को मिल जाते है and साथ-साथ यहाँ पर sound मिल जाता है, जो कि shutter sound आपको सुनाई देगा, यहाँ पर change कर पाऊगे and Gcam की बात करें, तो Gcam जो है हमारा यहाँ बिल्कुल इस दरीके से working है, तो Gcam भी आप यहाँ बिल्कुल इस दरीके से use कर पाएंगे बिना किसी problem के next बात करते हैं, यहाँ पर FM की, तो FM भी हमारा जो है बिल्कुल इस दरीके से यहाँ पर काम कर रहा है, और screen recording के अंदर internal sound record हो रहा है, और साथ-साथ frame rate भी हमारा यहाँ पर 60 अपे तक हम बिल जाता है Play Store की बात करें, तो Play Store जो है आप यहाँ पर not satisfied रहेगा, लेकिन मैं आपको यहाँ पर बताने वालों कैसे satisfied करना है, तो ध्यान से दुनना ताकि काफी आप पहले वीडियो में काफी सारी में मैं बता रहा हूँ, फिर भी आप पूछते हो कि कैसे fix होगा, आप में कैसे fix था, मेरा नहीं हो रहा है, तो आप पूरी वीडियो जरूर देखें, इसलिए मैं आपको बताता हूँ अब आपको करना क्या है कि आपके जब रोम फ्लस करोगे, तो रोम फ्लस करने कौद आपके जो phone में magic फ्लस रहेगा, 20.4 वाला फ्लस रहेगा, जैसे कि आप देखेंगो, तो मेरा 20.3 है, तो मैं यहाँ पे बाद में 20.3 फ्लस कर लेगा, तो इसके बाद आपको जाना है, प कई प्ले करके यहां पर Dire ran को यहां प्रयार कर देना है और यहां पर अफिर काई डारा उसके बाद बी से पच्छी सेकन एच्प भी देखने को मिल जाता है इस रोब में तो आप इसके वे इंज्व्याइब करपाईगे एच्छों की देखने को इसमें नहीं मिलते हैं बाकि यहां पर पिक्चर इंप्चर मोड में प्ले कर पाऊँगे बाइंगो इसको तरीक विट दा आप कर नहीं करता है इसको पड़ेगा बाकि यहां पे फोन पे जो है हमारा यहां यहां पे बिलकुल यहां पे सद्रीके से काम कर रहे तो फोन पर भी आप यहां पे यहां पर डेखने को और अनिस्टोल एनिमीशन की बात करें निस हें व स्क्तक्री फिर को और कास्ट की बात करें तो कास्ट भी हमारा विल्कुल इसे दरीके से working है तो आप इसका भी यूज़ कर पाएंगे और बात करते हैं लॉक स्क्रीन की तो लॉक स्क्रीन के अंतर अगर हम चलते हैं यहां पर नॉर्मली डबल टैप यह सारे ऑप्सन हमें मिल जाते हैं यहां पर हम बात करते हैं जो की साइड पैनल इसके अंतर अगर आप जाओ कि जो है क्रेस्ट कर जाता है तो यह आपको स्टोब बता देगा बार बार आगर आगर ट्राइक करोगे तो यह जो हमारा काम नहीं कर रहा है बाकि चार्जिंग अनिमीशन आपको फ्लो वाला को बाकि बात करते हैं डिस्प्ले के तो डिस्प्ले के अंदर मारा रेडिंग मोड हो गया कलर हो गया डार्क मोड हो गया तीनों भी बिल्कुल ऐसे काम करें कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलती है और यहां पर हम चलते हैं बैक करते हैं और यहां पर हमारा जो सिस्टम अनिम जिसका आप यहां पर यूज कर पाऊगे बाकि यहां पर हमें नीचे देखने को मिल जाता है हमारा यहां पर स्टेटस बार मोड जिसमें आप सेंटर क्लोग भी इनेवल कर पाऊगे आयोस स्टाइल या यह इस तरीके से यूज करके यहां पर बाकि नीचे अगर आप आते हो तो आप देखते हो तो जो है ऑप्सन यहां पर हाइड हो चुका और आपकी फ्लस लाइड जो है ऊपर आ गई है तीस तरीके से आप उसको हाइड कर पाऊगे और यहां से जो है ओफ करने बाद फिर सो करने लेगा तीया में ऑप्सन मिल जाता है बाकि यहां पर बैटरी मिलता वही सारी सेटिंग्स है प्रोफाइल बीड़ अडिशनल सेटिंग्स एंड साउंड इफेक्ट के अंदर में MI साउंड इनेंसर जो है देखने को मिल जाता है बात करते हैं यहां पर होम स्क्रीन की तो होम स्क्रीन के अंदर भी आपको बग मिलता है फिलाल उससे पहले आपको देखने को मिल जाओ घे सकते हैं और कुछ आपको सिस्टम बॉल पेपर भी देखने को मिलने सकते हैं यहांप देखने को इन चलते हैं ऐसे फोंड के अंदर तो यह जो है हमारा यहां पर fix देखने को मिल जाता है देख आप इच्छी बात है एंड यहां पर बात करते हैं आइकान समय मिल जाते हैं theme component के अंदर boot animation boot audio मिल जाता है theme lab के अंदर transparent ball paper and ball paper side show देखने को मिल जाता है and apps के अंदर आपको normally सारे settings मिल जाती है and dual app विल्कुल इस तरहीं से वर्किंग है additional settings की बात करें तो language की बात करें यहां पर अदर language जो है यहां पर काफी सारी देखने को मिल जाते हैं जैसे कि आप नहीं से काम स्वाइब बात करते हैं इस चाम नहीं करता है और यहां पर जो है मैं बात करूं गूंगल इसी तरी के से काम कर रहा है और यहाँ बटन्स के अगर मैं बात करूं नहीं हुआ है बाकी यहांपे हम बात करते हैं इग्नोर एसिडेंट एसमोल एरिया यह सब तरफ नौटिफिकेशन लाइट भी हमारी जो है वरकिंग है यहांपे बात करते हैं क्लिए स्पीकर देखने को मल जाता है एंड focus mode भी इसके साथ देखने को मिल जाता है और यहाँ पर जो हमारा boot animation है वो MIUI 12 वाला ही देखने को मिलता है तो जैसे कि आप देख सको तो यह boot animation आपको मिल जाएगा और PUBG की बात करें उससे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर जो हमारा intuitive benchmark score है तो आपको बता हूँ नौरमल यह आपको हल्का फुलका lag आपको इसमें देखने को मिलने वाला है जो कि दूसरे रूम अगर्ण करणल पर ही lag हमें देखने को वाला नहीं मिलता था जैसे इस पर मिलता है थोड़ा बूप बग्स जो कि मैं आपको अल्रेडी बताई चुका हूं कौन-कौन से बग्स यहां पर मिलते हैं तो पब जी भी आपको इसे खेली सकते हैं उतना भी ज्यादा आपको लेगा ऐसा देखने को नहीं मिलता है टश रिस्पोंस भी काव पर अच्छा ही है टश रिस्पोंस में भी कोई दिक्कत यहां पर देखने को नहीं मिलती है और ऐसा भी नहीं कि कोई हैवी वाला लग होता है ऐसा कुछ नहीं है बाकि नॉर्मली थोड़ा वो जो होता है वह आपको देखने को मिली जाएगा बाकि आप करनल चाहो तो चेल्ज कर सकते हो आपके अपने इस आपसे एं लें और ताकि आपका जो है यहां पर आपका सेबटी निट वह आप यहां पर फिख कर आऊए हैयो आपको बता चुका हूँ इसी तरीके जो है आप यहां पर फिक्स कर पाऊगते है इस वीडियो में और आगर आप नहीं आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ल जो है आपकी help हो जाएगी तिया सारे चीदि आज की वीडियो में बस thanks for watching